चुच्क का प्याइए तेरी प्ल्सक्राव 12 कि पॉर्स पिलist को जीब सिवतल में रहलों के समय घरे किनम्हुट इन सेव crashes इंटो स्वें मुल्सी आधनि को जीब ईन तो यहां एक बहुत साफ है अगर हमने देखा है पिछले लगातार दिनों में कि जो भी नई हो सिटीज आई वहां पर स्टी का पोस्ट बेकुल जायव है ऐसी का पोस्ट जायव है आप एड़ोटीजमिन देख सकते हैं उसमें बहुत साफ साफ इसका असर दिखाई दे रहा है कि जो पहली तीन सीट पहले तीन सीट जैगी जनरल को उसके बाद चोथी को उसके बाद दो 17 जनरल को फिर एसी को तो यहुवत और आध दस टोarp निकलिए और हमेशे सबONE सब्गिशन के ज हाई कोट के जज्मेंट को अफोल्ड किया गया और इस बीच में डूटा ने और देश के विवन भागों से दलित और बहुजन सावाज ने आंदोलन डॉलप किया विक्सित किया और में चाड़ी ने डूटा के डेलिगेशन को ये प्रॉमिस किया कि वो सुप्रीम कोट के डिसीजन को अंडू करने के लिए एक ओर्डिनेंस लाएंगे या पार्लेमेंट में बिल लाएंगे और उसके बाद हमें हम आश्वस्त हुए कि सरकार ये करने जा रही है लेकिन उसके पाद सरकार ने एसलपी फाइल किया और ये कहा कि अगर कुछ नहीं निकलता है तो हम अडिनेंस लाएंगे हमने इंतजार किया अब सुप्रीम कोट ने एसलपी खारिज कर दिया है तो उसके बाद सरकार मुकर गई है वो ओर दिनेंस और बिल लाना नहीं चाहती है 13 पॉइंट रोष्टर में रिजर्वेशन आलमोस्ट पूरी तरह से खुतम हो गया है यसलिए जब उसको खुद सरकार ने माना कि अब ये रोष्टर गलत है जो सोसल जस्टिस के खिलाफ है उसके खिलाफ सरकार MHRD और UGC दोनों SLP दायर करती है 6 महिने तो उसमें कोई सु इन्वाइब होती है और उस SLP को खारिच कर दिया जाता है श्बैशल लीव पेटिशन डालिए स्पेशल लीव पेटिशन ना होकर बल्कि लीगल प्रिवेंशन है जो हमें लीगली कोट के माधियम से भार कर दिया गया है और कोट का नाम देके कहते कि कोट जो है वो शुक्राइब करें जो उनके लिए सिवा काम मुकर्र हुआ था हमारे शास्त्रों में धन शास्त्रों में वही करें अब पढ़ने के लिए नहीं हो मनुसमर्दी के माधियम से हमें एक्सलूट कर दिया था पढ़ने से और आज रोस्टर के माधियम से हमें बिल्स्टु आए गया है हमारी जनरेशन को यह कहते हैं कि तुम मज़ूर हो तुम जो है नीचे काम करोगे तुम वही काम करोगे तुम तो खुद UGC ने 2006 से पहले जब आकड़े जमा किये तो देखा कि 15 प्रतिश्रत SC होने की बजाए सिरफ 2 प्रतिश्रत SC है और इसी तरीके से STS का नंबर और बहुत कम है तब जाके UGC Regulation 2006 ने कहा कि आप College as a unit मानिये यानि कि academic सत्र में जितनी आपकी post बन रही हैं उसमें से 50%, 49.5% reserved होनी चाहिए और अगर आप एक department में नहीं accommodate कर सकते तो आप दूसरे department में accommodate कीजे आपको proportional distribution का भी एक तरीका हो सकता है दिली विश्व विद्यालने ने इसके लिए अपना एक तरीका निकाला पर जितनी post निकल रही हैं सारे departments को put together करके College as a unit मान कर आप निकालिये तब जाकर हम देखते हैं कि वो reservation का जो mandate है constitutional mandate है वो पूरा होता है और अगर 200 point roster चला जाता है और department wise roster बनता है तो हमारा मानना है कि SCST और OBC की बड़ी संख्या के अंदर चटनी होगी उनकी नोकरियां जाएंगी और हम समझते हैं ही कि समता मूलक समाज के पूरे निर्मान के दरश्टिकोन से ये बहुत बड़ा जटका होगा और समाज को पीछे दखेलना होगा ये बहुत ज़रूरी है कि आज 200-point roster treating college या university as a unit बहाल हो और इसके लिए हम चाहते है कि सरकार बिल्या ordinance लाकर इसको तुरंत solution निकाले बिल्ली विश्विद्याले में एक और नही situation ये है कि पिछले तमाम सालों से यहाँ पर permanent positions के against, full vacancies के against ad hoc teachers काम कर रहे हैं और 2013 से 200-point roster treating college as a unit, university as a unit लागू है आज अगर ये बदलता है तो तमाम लोगों का displacement होगा जिसमें भारी संक्या ST, SC, OBC की बाहर हो जाएगी लेकिन UR positions में कभी OBC बनेगी, कभी UR position SC, OBC बनेगी, OBC, UR बनेगी ये तमाम displacement होगा और एक बहुत बड़ा मेहम हो जाएगा दिली विश्विद्याले में Article 335 of the Constitution of India में एक किले में CLAIM मनला 15% SC और 7.5% ST, अब अगर 13% को लागू कर दिया जाए, 13-point roster को, तो ST का तो समझ लो 100% कया So SC, ST, OBC is going to be wiped out from higher education scene in terms of employment and this comes after when you have increased posts and all that, so there are more qualified candidates now who are eligible to be appointed But you are taking away the result posts Government also, they know it very well, it is not just very casually they brought out this issue at all, very systematically how to sabotage the whole idea of reservation, they systematically brought out So the first thing that comes to us, the 13-point department-wise roster is completely closed by the door When we research and PhD, we hope that when our thesis comes to us, we will work in the university, we will work in a better assistant professor So the first thing that comes to us, we will work in a better system as well, and you will work in a better system We know that when people have been told this, I will tell you that there are few different people who have made this country in China, which are the people who have made it, they will not have to study them If we will study them, they will not have to study them, we will have to study them हम देख रहे हैं कि सरकार एक तरफ तो SCST और OBC के अधिकारों को मार रही है और उनके रोस्टर को खत्म करके नोकरियों से उनके पीछे डखेल रही है और जो नहीं जनसंक्या आने वाली है जो चात्र जो शोत करता है रिसर्च कॉलर्स हैं उनके लिए दरवाजे बंद कर रही है और दूसरी तरह समास को पॉलराइज करने के लिए और वोटों की गिंती को अपढ़ाने के लिए उन्होंने एक नया शगूफा चोड़ा है जिसमें कहा है कि वो एकनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 10% रिजर्वेशन देंगे तीन स्टेट्स में हाथ तुनाओ खानने के पाथ 10% रिजर्वेशन जो है वो तीन दिन के अंदर अंदर लागू कर दिया जाता है लेकिन खोष्टर का जो सवाल है उस सवाल पर पिछले एक साल से लगातार हम लोगों का विरोप चल रहा है कि ये सरकार इस पर ओर्डिमेंस लाए या बिल लाए आज तक वो बिल नहीं आया है आज तक ओर्डिमेंस नहीं आया है लेकिन तीन दिन में 10% के आठ लखिया गडिवों के लिए जो है वो रिजर्बेशन लागू कर दिया गया है ये है इन सरकार की पॉलिसी तो हम ये देख रहे हैं कि किसी तरीके से 10% कोटा के लिए EWS कोटा के लिए जो 25 प्रतिशत एक्सपेंशन होना है उसमें सरकार फिर कमर्शिलाइजेशन का मुद्धा आगे कर रही है यहाँ पे स्टूडन टीचर रेश्यो खराब होगा आज तक जो ओबीसी एक्सपेंशन में कहा गया है उसको ही 10 साल लगे बनने में और अभी भी कई कॉलेजेशन में नहीं बनाया है तो कहां स्टूडन बैठेंगे का बड़ा सवाल है पर यह सरकार का एक तरीके से आप देखें नॉन सीरियसनेस, नॉन कमिट्मेंट कि हम वो किसी चीज़ को कमिट करने को तयार नहीं और दूसरी बात यह कि कमर्शियलाइजेशन का पूरा एजेंडा, कॉंट्रेक्च्छल टीचिंग पोस्ट पर उनका फोकस होना, हीफा से लोन लिया जाए, इसके उपर फोकस होना, तो वो किस एजेंडे को पुश कर रही है इस 25 परतिश्यत एक्सपेंशन के अंडर एक तरीके से कवर के अंडर, यह हमें देखने की बात है। करके इंफरस्ट्रक्चर को किसी तरह से बिल्ड किया जा सकता है, ना ही वो टीचिंग हैं, टीचर की पोजिशन भी देने के लिए मना कर रहे हैं, और आनन फानन में मही के चुनाव को ध्यान में रख करके यह शगूपा उन्होंने चोड़ा है, और हम समझते हैं कि इस पर बड़े पहमाने के उपर कंप्रोमाईज होगा, और जो सपने हमें दिखाते हैं, कि हम पूरे अंतरराश्चिय पहमाने पे 200 उन्वासिटी का हिस्सा नहीं बन पाने हैं, तो हमारा स्टूडेंट टेचर रेशो जिस परकार से बिगड़ेगा, अभी भी बिगड़ा हुआ ह और ज्यादा खराब होगा, उसमें हमें लगता है कि हमारा अकेडमिक स्टेंडर्ड और नीचे जाएगा, गुर्वत्ता खत्म होगी, और कियाउस की स्थिती जो है आने वाले समय में जुलाई के महीने से सेंटरल उनिवरस्टी, स्टेट उनिवरस्टी में होने वाली है, और मैं समझता हूँ, ये सिक्षा के लिए, ये समाज के लिए बहुत खातक कदम है, जो इस सरकार ने लिया है, हम सिक्षक हैं, हम समाज को बनाते हैं, यदि हमारे ही उपर, जो समाजी न्याई की जो अवधारना है, उस पर जदी हमला होगा, तो हम सरकार के लिए बहुत ही मुसिबात खड़ी कर देंगे तो कुल मिलाकर के जो समय दाने का अधिकार है उसका एक तरह से हनन है तो उस हनन के ना हो इसकी भरपाई के लिए सारे जो SCST के लोग है OBC के पूरे भारत में सारी सेंटरल उनिवस्टीज में अपनी मांग कर रहे हैं कि ये रोश्टर 13-point और departmental रोश्टर है ये ये वापस हो और हमारा 200-point रोश्टर है जो college ऑजरे सिंगणी इन्ट है जो university ऑजरे सिंगणी इन्ट है वो हमारा ऐसा का वैसा ही रहना चीए क्यों ऐसा हो रहा है क्योंकि नई पिढ़ी 90 के बाद जो पिछड़े तब को की माइनार्टीज की मुस्लिम माइनार्टीज की आ रही है उसको खतम करने का ये साजिस है हम अपना डिमांड मांग रहे हमारा सीधा सा डिमांड है कि 200 पॉइंट रोश्टर को ले करके सरकार आने वाले बज़त सत्र में आडिनेंस लाए और आडिनेंसी ने बेलकी बिल लाए और उसको कंसिटूशनल अमेंडमेंडमेंट के थूँ सुप्रीम कोट के उस आडर को चे मांग ने क्योंकि देश किसी एक का नहीं होता है देश सब्का होता है और अब तो हम एक मांग और रख रहे हैं कि अब तक जितनी वैकेंसी में शार्ट फॉल और बैक लाग लाग हुआ था वो भी तुरंत में मिले ताकि हायर एजूकेशन को ओवराल बचाया जा सके सोसल इस पूरे मुल्क को बचाने की लड़ाई है और इस सरकार को जो आरेक्शन विरोधी सरकार है जो नागपुरिया कानून थोपना चाहती है इस देश में उसको हम यहां से खदेड देंगे यह रोश्टर सिस्टम बराबरी के खिलाफ है और हम मुल्क के साथ है हम चंता के सा जा सब की आवाज हो जा सब की बाते हो शुक्रिया दोस्ते के